शुरुआती तौर पर हम यही कहेंगे कि हमें हुआ है सर्दी, जिसमें मेरा आवाज़ जो है आपको कुछ थोड़ा सा चेंजिंग देखने को मिलेगा, तो आप आसानी से समझने का प्रयास कीजिएगा। ओके गाइज, यहाँ पर आप सब देख पा रहे हैं sarvahari, ठीक है। sarvahari जो शब्द है इसका क्या अर्थ होता है, क्या मतलब होता है। और हाँ साथी, आपसे पूछा जा सकता है कि sarvahari kya hai, sarvahari kise kahte hain, sarvahari से आप क्या समझते हैं, sarvahari का क्या परिभाषा होता है, sarvahari का क्या मतलब होता है, ये सब चीज़ें आपसे कुछ पूछा जा सकता है। तो गाइस ये सब का मतलब एक ही होता है और आज मैं आपको जो बताऊंगा वही आपको लिख देना है, आपको आसानी से नंबर मिल जाएगा। तो आइए इसको समझते हैं। गाइस यहाँ पर आप सब आसानी से देख पा रहे हैं sarvahari. ओके गाइस, जिसे इंग्लिश में कहते हैं ओमनीवोरस या इसे कहते हैं कार्निवोरस, ठीक है। यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं, मैंने लिख रखा है कि जो जंतु पेड़ पौधे तथा कुछ जंतुओं से प्राप्त भोजन को खाते हैं गाइस, उन्हीं को कहते हैं sarvahari. यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, कह रहा है कि पेड़ पौधे, पेड़ पौधे जैसे आपने एग्जाम्पल में ए, देखा है चावल, चावल, गेहूं, जौ, आलू, टमाटर, बैगन, यानी एग्जाम्पल के लिए सब्जी समझिए। तो भाई साहब पेड़ पौधे से प्राप्त सब्जी, फल, ये सब, और जंतुओं से प्राप्त मांस, मछली, अंडा, दूध, ये सब कहाँ से प्राप्त होते हैं? ये जंतुओं से प्राप्त होते हैं। ये दोनों को जो खाते हैं उन्हीं को कहते हैं sarvahari. एग्जाम्पल में मैंने ले रखा है मनुष्य। अब मनुष्य हमारा sarvahari में आ जाते हैं। ये क्यों आ जाते हैं? क्योंकि ये साग सब्जी भी खाते हैं और मांस, मछली, अंडा, दूध ये सब खाते हैं, तो इनको हम क्या कहेंगे? sarvahari कहेंगे, ठीक है। और जैसे में बिल्ली भी ले सकते हैं, कौवे भी, कुत्ते भी, ये सब के सब sarvahari में आ जाते हैं। तो गाइस sarvahari में बस आपको एक ही चीज ख्याल रखना है कि जो पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाएंगे तथा जंतुओं से प्राप्त भोजन को खाएंगे, मतलब दोनों को जो खाएंगे उन्हीं को क्या कहेंगे? sarvahari, ठीक है। आप आसानी से समझिए कि जो साग सब्जी भी खाएगा और मांस मछली भी खाएगा उनको ही हम क्या कहेंगे? sarvahari. ओके, तो भाई साहब आसानी से आपको याद रखना है, ठीक है। sarvahari में आसानी से याद रखिए, आपको क्लियरली आ जाएगा। मनुष्य, बिल्ली, कौवे, कुत्ते ये सब sarvahari में आते हैं। ये sarvahari में क्यों आते हैं, मैं बार बार बोल रहा हूँ। जो साग सब्जी भी खाएगा और मांस मछली भी खाएगा उनको हम क्या कहेंगे? sarvahari. तो आपको आशा करता हूं कि समझ में आ गया होगा, उम्मीद करता हूं कि आपको क्लियर रहा होगा। Bye bye, take care, best of luck. बने रहिए और जुड़े रहिए। हो सके तो एक लाइक जरूर कीजिएगा।